आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न हमें दिया हुआ है कि ताप की स्थायी दशा में किसी छड़ में गमन करने वाली ऊष्मा की मात्रा हेतु व्यंजक हमें स्थापित करना है या प्रतिपादित करना है। इसके लिए हमें क्या लेना होगा? हमें एक छड़ लेना होगा जो स्थायी दशा पर यहाँ पर है। देखिए, इसके लिए क्या किया है हमने? एक छड़ की संरचना ले रखी है। छड़ की संरचना ली है तो उसके लिए उसकी लंबाई को यदि हम यहाँ पर देखिए डी से व्यक्त करते हैं एक छोर से दूसरे छोर तक की दूरी को। अब हम ये मान के चलते कि छड़ है, छड़ स्थायी स्थायी दशा की स्थिति मतलब स्थायी दशा होती क्या है? स्थायी दशा एक ऐसी दशा होती है जब हम किसी छड़ को या किसी सुचालक पदार्थ को यदि हम क्या करते हैं, हमने उसे ऊष्मा दी है। ऊष्मा किसी माध्यम से यदि उसे दी जाती है तो एक समय के पश्चात क्या होता है, उसका जो प्रत्येक पृष्ठ है एक समान यहाँ पर तापमान धारण कर लेता है। उसके अलावा समय के अनुसार यदि हम बाद में किसी भी समय किसी भी स्थिति पर उस पृष्ठ के लिए या उस स्थान पर ताप को देखते हैं तो ताप वहाँ पर नियत होता है, इसलिए उसे ताप की स्थायी दशा कही जाती है। ठीक है, तो इसके तापीय पृष्ठों को हमने ले रखा है। देखिए, हम ये मानते हैं कि ये हमारे पास एक छड़ मौजूद है, छड़ के लिए उसकी स्थिति को हमने दर्शा रखा है कि उसके दो फलक हैं। ठीक है, दो फलक हैं जहां से केवल ऊष्मा का यहाँ पर गमन हो पाता है, ऊष्मा की मात्रा एक स्थान से दूसरे स्थान जा पाती है। तो देखिए, हमने क्या किया, गर्म स्रोत यहाँ पर मान लीजिए रखा था, गर्म स्रोत रखा था तो यहाँ से ऊष्मा यहाँ पर जरूरी है कि ऊष्मा यहाँ से निकलेगी और ऊष्मा यहाँ से निकलते हुए इस अंदर फलक पर से यहाँ से चालन की तरह होते हुए दूसरे स्थान पर जाती है या दूसरे स्थान पर संचरित हो पाती है। इस माध्यम के लिए हमने ये कहा कि देखिए, इनके लिए जो पहला फलक है, पहला फलक हमारे पास जो दिख रहा है और दूसरा फलक हमें जो दिख रहा है उसके लिए उसके तापमान क्रमशः थीटा वन और क्रमशः थीटा टू से प्रस्तुत होते हैं। ठीक है, ये तो हमारे लिए तापमान के मान है उन फलकों पर और उन फलकों के क्षेत्रफल जिसमें से ऊष्मा का प्रवाह हो पाता है, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल हम उसे कैपिटल ए से प्रस्तुत कर पा रहे हैं। ठीक है, अब वो क्षेत्रफल किस तरह के होंगे, वो यहाँ पर हम बोलते हैं वृत्ताकार परिच्छेद के रूप में। कि स्थायी दशा के लिए स्थिति ये होती है कि स्थायी दशा में ऊष्मा का अवशोषण नहीं होता है किसी भी स्थान द्वारा, तो ऊष्मा के अवशोषण न होने के कारण ही हम स्थायी दशा पर ही यहाँ पर पदार्थों के लिए उसकी ऊष्मा चालकता गुणांक का मान निकाल सकते हैं। ठीक है, तो हमने क्या किया, देखिए थीटा वन और थीटा टू तापमान यहाँ पर है, ऊष्मा का प्रवाह कहाँ से कहाँ होने वाला है, ऊष्मा का प्रवाह फलक एक से फलक दो तक के बीच पर होने वाला है, जहाँ उसके अनुप्रस्थ काट जो परिच्छेद हैं वो यहाँ पर समान रहने वाले हैं। इस प्रकार यदि ऊष्मा की मात्रा यहाँ से दूसरे छोर पर जाती है तो वो किस किस पर निर्भर करेगी वो हमें देखना होगा। अब देखिए, यदि हम निर्भरता की बात करें, गर्म स्रोत दे रखा है और वो जो ताप की स्थायी दशा में उस छड़ से एक फलक से फलक पर प्रवाहित प्रवाहित होने वाली ऊष्मा की मात्रा जो होती है, ऊष्मा की मात्रा कि उसे व्यक्त करते हैं, ठीक है, वो किस पर किस पर निर्भर करता है। देखिए, निर्भरता के अनुसार पहले स्थिति को और हम देखें तो जो ऊष्मा की मात्रा है क्यू, वहां पर उसके अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल ए पर यहाँ पर उसके अनुक्रमानुपाती होती है। अनुक्रमानुपाती होने का मतलब ये है कि जितनी अधिक यहाँ पर क्षेत्रफल होगा या फलक का क्षेत्रफल जितना अधिक होगा, ऊष्मा को जाने के लिए वो जो स्थान है वो उतना ही पर्याप्त या उतना ही अधिक होगा। तो देखिए आसानी से ऊष्मा का स्थानांतरण एक स्थान से दूसरे स्थान हो पाएगा। तो ये हमने देख लिया। दूसरा हम देखते हैं कि जो ऊष्मा होती है, ठीक है, जो ऊष्मा की मात्रा है वो दोनों फलकों के बीच तापांतर, मतलब थीटा वन से थीटा टू, मतलब उनके तापमान में अंतर के भी अनुक्रमानुपाती होती है। अनुक्रमानुपाती होने का मतलब ये है कि तापांतर जितना ज़्यादा अधिक होगा, ऊष्मा की उतनी ही मात्रा वहाँ से प्रवाहित हो पाएगी एक फलक से दूसरे फलक के मध्य पर। और यहाँ पर तीसरी बात आती है कि जो ऊष्मा की मात्रा है वो उस छड़ के लिए उसके जो लंबाई है या उसकी जो अनुदैर्ध्य रूप से पथ की लंबाई को बोलते हैं, जिसे हम डी के रूप में यहाँ पर प्रस्तुत किया हुआ है, वो यहाँ पर व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब ये हम बोल रहे हैं कि जितनी अधिक मात्रा या जितनी अधिक लंबाई उसकी रहने वाली है, उतनी ही कम मात्रा में ऊष्मा का यहाँ पर क्या होगा, ऊष्मा का प्रवाह हो, हो पाएगा। ठीक है, अब जो जो निर्भरता हमारे पास थी सभी को एक साथ यदि हमने लिखा तो Q जो समानुपाती होता है वो किसके किसके, अनुप्रस्थ क्षेत्रफल A, तापांतर थीटा वन ऋण थीटा टू के बीच में, और नीचे यदि हमने देखा तो व्युत्क्रमानुपाती रूप से वो उसकी लंबाई पर निर्भर करती है, तो डी के रूप में हमने उसे लिख लिया। अब देखिए जब हम समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो वहां पर आता है एक नियतांक। नियतांक को हमने कैसे प्रस्तुत किया हुआ है, यहाँ पर ए थीटा वन ऋण थीटा टू और अनुपात के रूप में देखते हैं नीचे, तो हमारे पास क्या मान आएगा, हमारे पास यहाँ पर मान बनेगा डी के रूप में। ये हमें बता रहा है कि ऊष्मा की मात्रा प्रवाहित होने वाली स्थायी दशा में एक छड़ के किसी एक फलक से दूसरे फलक के मध्य, दूसरे फलक के मध्य कितनी है। तो ये है ऊष्मा की मात्रा। अब ऊष्मा की मात्रा में हमने देखा कि नया एक स्थिरांक आया है या उसे हम नियतांक कहते हैं। उस नियतांक को के के रूप में प्रस्तुत किया जाता है, जो क्या होता है, ये होता है उस पदार्थ के लिए उसकी ऊष्मा चालकता गुणांक का मान, ऊष्मा चालकता गुणांक। ठीक है, ऊष्मा चालकता गुणांक जो होती है उसका मान नियत होता है और ये और ये पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर यदि हम देखें हैं कि नियत समय में ऊष्मा की मात्रा कितनी प्रवाहित होती है, क्योंकि प्रश्न में हमें दिया गया है केवल ऊष्मा की मात्रा के बारे में बताने के लिए, लेकिन यदि हम देखें समय के साथ कितनी ऊष्मा प्रवाहित होती है, तो यहाँ पर जो ऊष्मा की मात्रा होती है, यदि हम इसे चौथे रूप में भी लिखना चाहें तो जो ऊष्मा की मात्रा है यहाँ पर समय के साथ किस प्रकार से ये होती है अनुक्रमानुपाती, मतलब जितना ज़्यादा समय मिलेगा उसके लिए तो हम बोल सकते हैं कि ऊष्मा प्रवाह उतनी ही मात्रा में अधिक होगी। ठीक है, तो ऊष्मा प्रवाह की दर को हम किस प्रकार से लिख पाते हैं इस समीकरण में, अब हम देखिए पूरा लिख रहे हैं ऊष्मा प्रवाह दर के रूप में, मतलब समय से संबंधित, तो इसे लिखा जाता है क्यू अनुपात टी के रूप में, और बाकी सारे मान क्या होंगे, के ए थीटा वन ऋण थीटा टू अनुपात यहाँ पर होगा डी के रूप में। ये हमें ऊष्मा प्रवाह की दर को बता रहा है। ठीक है, यही हमें प्रश्न में सिद्ध करना था कि ऊष्मा चालकता गुणांक के लिए व्यंजक स्थापित करना था। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।